बात करेंगे फिल्म बसंत बहार की, इस फिल्म को डिरेक्ट किया था राजा अनवाधे ने and produced by आर चंद्रा फिल्म की कहानी लिखी रजेंत्र सिंग बेदी ने फिल्म का म्यूजिक दिया शंकर जैकिशन गीत लिखे थे शैलेंद्र जी ने, फिल्म के कलाकार थे भारत शंकर जैकिशन वाले शंकर जी ने दादा को बुलाया और कहा मनना बाबू इस फिल्म में एक कॉम्प्टिशन वाला गीत है, जिसे आपको गाना है भारत भूशन जी के लिए जो हीरों है और दूसरे उस्ताद के लिए गा रहे हैं, बोलियो कौन? पनित भीमसें जोशी का नाम सुनते ही, मनना डाके कान कड़े हो गए और पैर ठड़े हो गए, इस पर शंकर जी ने कहा सिर्फ कमप्टिशन नहीं, बलके उस कमप्टिशन में भीमसें जोशी को हराना भी है, क्योंकि आप इस फिल्म में हीरों की आवाज हैं, और फिल्म मे तो हीरों जितता है, दादा ने कहा, देखो भाई, ये गलत है, मैं किसी भी हिसाब से गाईकी में भीमसें जोशी को हरा नहीं सकता हूं, मैं ये गाना नहीं कहूंगा, घर आए, और उन्होंने सुलोचना अंटी से कहा, अपनी पतनी से कहा, चलो हम 10-15 दिन के लिए आप अपना काम पूरे मन से कीजे, भूल जाएए कि आपके सामने पंडित भीमसें जोशी गा रहे हैं, आप तो याद रखे कि आप हीरों के लिए गा रहे हैं, और आपको सामने वाले को हराना है, और मन्ना दा का होसला बढ़ाती गई, और उसी दिन से उन्होंने ट्रेनिंग लेनी शुरू कर दियो, शंकर जी को का एक महीने के बाद मैं रिकॉर्डिंग करूँगा, गाना रिकॉर्ड हुआ, गाना बहुत अच्छा रिकॉर्ड हुआ, टेक के बाद भीमसें जोशी ने हाथ मिलाया, और कहा मन्ना बाबू आप तो खुद इतना बढ़ि टेक आने दो, जो गीत है, केत की गुलाब, ये भी शंकर जी की कमपोशन है, आज की ये महफिल, श्रद्धानजली है, स्वर्गिय मन्नाडे की स्मृती में, आगे बढ़ेंगे हम, लेकिन मैं देख रहा हूँ के, आनन जी आप कुछ कहना चाहते हैं, एक छोटा सा ब्रेक फिर आप से आपके हरदय के उद्धगार जानना चाहूंगा, आप सुनते रहें, सुहाना सफर विद अनुकपूर